Elephant. Elephant means हाथी। मंकी। मंकी मीन्स बंदर। टाइगर। टाइगर मीन्स बाघ।
जी हाँ दोस्तों, जैसा कि अभी आपने इंट्रो में देखा, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे आप अपने स्मार्टफोन के माध्यम से किड्स चैनल के लिए वाइल्ड एनिमल यानी कि जंगली जानवर वाला एनिमेटेड वीडियोज कैसे बना सकते हैं। साथ साथ आपको इस वीडियो की एडिटिंग, बैकग्राउंड म्यूजिक यानी कि फुल प्रोसेस बताने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप आएंगे अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आने के बाद एक एप्लीकेशन है जिसे आप सर्च करेंगे। इस एप्लीकेशन का नाम है एनिमल फॉर किड्स। जैसे ही आप सर्च करेंगे इसे में आपको चौथे नंबर पर ये वाला एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आप इस एप्लीकेशन को अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आप अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग को चालू करेंगे। अगर आपके स्मार्टफोन में अगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं है तो फिर से आप आएंगे अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर पर और सिंपल सर्च करेंगे एक्स स्क्रीन रिकॉर्डर या do you screen recorder. उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन रिकॉर्डर दिखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आप इस स्क्रीन रिकॉर्डर को इंस्टॉल कर लेंगे यदि आपके मोबाइल फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डर नहीं है तो। इतना करने के बाद सिंपल सबसे पहले आप आएंगे और इस एनिमल गेम वाली एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आप इस साउंड वाले पर क्लिक करके इसे बंद कर देंगे। उसके बाद सिंपल आप इस प्ले वाले बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप सबसे पहले वाले को सिलेक्ट करेंगे जहां पर लिखा हुआ है ज्वाइंट the dot और कुछ इस तरीके का हिरन का फोटोज बना हुआ है। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखने की जरूरत है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ नंबरिंग दी गई है और उस नंबर को मिलाने के लिए कहा जा रहा है। इस दौरान आप अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग को चालू रखेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है। तो सबसे पहले अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू रखेंगे। उसके बाद इस डॉट को अपने फिंगर के थ्रू कुछ इस तरीके से मिलाते जाएंगे सीरियल वाइज, यानी कि सीरीज में, जैसा कि एक से पहले दो, उसके बाद तीन, चार, पाँच, छः, इस तरीके से आपको इसे मैच करा देना है। मैच कराने के बाद सिंपल आपके सामने कुछ इस तरीके का एक परफेक्ट एनिमेशन बन करके आ जाएगा और यह स्क्रीन रिकॉर्ड होता रहेगा। ध्यान रहे कि अभी मेरा केवल वीडियो बन रहा है, इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं है। आगे हम इसकी एडिटिंग का फुल प्रोसेस आपको दिखाने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए। तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने एनिमेटेड काउ का एक बहुत ही अच्छा फोटोज आएगा। उसके बाद फिर से आप यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से आप इस डॉट को कुछ इस तरीके से क्रम में मैच कर देंगे, मिला देंगे, जैसा कि हम यहाँ से इसे मिला दे रहे हैं। छः के बाद यहाँ सात होगा, उसके बाद आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इसी तरीके से आपको मिला देना है और अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग को चालू रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डक का ये फोटो आ गया, कुछ इस तरीके से एनिमेट होता हुआ। उसके बाद फिर से आप इस नेक्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से ये सभी डॉट्स को यानी कि सभी नंबर को सीरीज में मिलाएंगे। एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, पाँच से छः, छः से सात, सात से आठ, किधर गया, यही रहा आठ, उसके बाद ये नौ, दस, ठीक इसी तरीके से आप इसे मिलाएंगे। उसके बाद परफेक्ट आपको एक नंबर यहाँ पर, सॉरी एक फिगर आपको एनिमेट होता हुआ दिखने को मिल जाएगा। तो सिंपल आप इस तरीके से मिलाएंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एलिफेंट का आ गया। ठीक इसी तरीके से आपको यहाँ पर नेक्स्ट करते जाना है और सभी को मिला करके आपको एक परफेक्ट तरीके का लगभग दस बारह एनिमल को फिगर एनिमेट होता हुआ आपको यहाँ पर रिकॉर्ड कर लेना है। हालांकि ये ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होता रहेगा, आपको इसमें कुछ नहीं करना, केवल यहाँ पर नेक्स्ट करते जाना है और कुछ इस तरीके से इस डॉट को आपको मिलाते जाना है। ऑटोमेटिक आप लगभग दस बारह तेरह जितना सारा आपको एनिमल्स का कैरेक्टर चाहिए, फोटोज चाहिए एनिमेट होता हुआ, उन सभी को आपको ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद सिंपल यहाँ पर आपको अपने स्क्रीन को स्लाइड करना है और यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन में जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा होगा उसे आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद क्या होगा कि आपका एक परफेक्ट वीडियो बन करके आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। फिलहाल हम यहाँ पर अपने इस स्क्रीन रिकॉर्डर को बंद नहीं करेंगे क्योंकि मेरा रिकॉर्डिंग हो रहा है। आप इस तरीके से जितने सारे एनिमल का फिगर ड्रॉ करेंगे उतना आपका एनिमल का फिगर एनिमेट होता हुआ रिकॉर्ड हो जाएगा। तो इन सभी को आपको यहाँ से बंद करके ड्रॉ करके स्क्रीन रिकॉर्ड के थ्रू रिकॉर्ड कर लेना है। रिकॉर्ड करने के बाद अब आपको इसकी एडिटिंग करनी है। तो चलिए आप जानते हैं कि रिकॉर्ड करने के बाद आप इसकी एडिटिंग कैसे कर सकते हैं। तो सिंपल इसके लिए हम अपने मोबाइल फ़ोन के काइन मास्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप किसी दूसरे एप्लीकेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सिंपल हम आ गए अपने मोबाइल फ़ोन के काइन मास्टर में। काइन मास्टर में आने के बाद हम उस वीडियोज़ को ले लेते हैं जिसे हमने हाल ही में रिकॉर्ड किया है। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद सोलह इंटू नाइन को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद क्रिएट पर क्लिक करेंगे। तो सिंपल सोलह इंटू नाइन को सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहले मीडिया वाले पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम बैकग्राउंड के रूप में कोई सा भी फोटोज़ ले लेंगे क्योंकि हम इस वीडियो को लेयर पर एडिट करेंगे। स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया हुआ जो फाइल होता है थोड़ा एडिटिंग में अच्छे तरीके से कट नहीं होता है, लेकिन जब आप लेयर पर ले करके उस वीडियो को एडिट करते हैं तो आप अपने मनपसंद जहां से उसे कट करना चाहते हैं, क्रॉप करना चाहते हैं, यानी कि जिस तरीके से आप एडिट करना चाहते हैं उसे एडिट कर सकते हैं। फिलहाल हम बैकग्राउंड में एक यहाँ पर कोई सा भी प्लेन कलर ले, उसके बाद हम इस मीडिया फाइल पर, सॉरी मीडिया फाइल पर नहीं, इस लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद मीडिया फाइल पर क्लिक करके उस वीडियोज़ को लेयर पर ले लेंगे। तो चलिए हम उस वीडियो को ले लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं हमने उस वीडियो को यहाँ पर ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद सबसे पहले थोड़ा आपको इस वीडियो को कुछ इस तरीके से जूम कर लेना है, यानी कि बढ़ा लेना है और फुल स्क्रीन मोड में कर लेना है ताकि बगल में जो वाइट हमने लिया हुआ है ये लेयर वो अच्छे तरीके से ओवरलैप हो जाए और अच्छे तरीके से दिखे। कुछ इस तरीके से आप आगे स्क्रॉल करेंगे कुछ इस तरीके से और इसे एडजस्ट कर लेंगे कि जो फिगर है वो बीचों बीच होना चाहिए। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं डॉग का जो फिगर आ रहा है वो हमारे स्क्रीन के ठीक बीचों बीच है। अगर बीचों बीच नहीं है तो आप यहाँ से एडजस्ट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद और सारे जो यहाँ पर फिगर आ रहे हैं, यहाँ पर ये टाइगर का, ये भी लगभग बीचों बीच है। कुछ इस तरीके से आपको कर लेना है। उसके बाद इसमें जो अनवांटेड पार्ट है, जैसा कि हम आपने इंट्रो में देखा था, हमारा जो वीडियो था उसमें ड्राइंग सॉरी ये जो नंबर मिलाने का जो पार्ट था वो नहीं था, तो इसको आपको यहाँ से कट कर देना है। इसलिए हमने आपको कहा कि इस वीडियो को लेयर पर लीजिए कि आप जहाँ से कट करना चाहते हैं वहाँ से इसलिए आप कट कर सकते हैं। तो सिंपल आप आएंगे, उसके बाद सबसे पहले तो आप इस वीडियो का जो साउंड है उसे आप म्यूट मार देंगे। अगर आपने साउंड रिकॉर्ड किया होगा तो इसके अंदर जो भी साउंड होगा वो बंद हो जाएगा। तो सिंपल आप सबसे पहले कुछ इस तरीके से ड्रैग करते हुए आगे की ओर जाएंगे, आगे की ओर जाएंगे जहाँ तक ये पूरा ड्रैग हो रहा है। यहाँ उसके बाद हमारे सामने परफेक्ट एक काऊ का फोटो आ रहा है यहाँ पर। तो सेम हम थोड़ा सा आगे जाएंगे और यहाँ से इसे कट कर देंगे, ट्रिम टू यहाँ पर जो लिखा हुआ है लेफ्ट, ये वाला भाग, और कट कर देंगे। यहाँ से अब आप देखेंगे डायरेक्ट हमें जो काऊ का एनिमेटेड होता हुआ फोटो है वो दिखाया जा रहा है। तो यहाँ से हम कुछ इस तरीके से इसे कट कर लेंगे, आप देख सकते हैं। कट करने के बाद फिर से हम आगे की ओर थोड़ा बढ़ाएंगे अपने प्रोजेक्ट को कुछ इस तरीके से। यहाँ पर कुछ इस तरीके से हम आगे की ओर यहाँ पर बढ़ाएंगे और यहाँ पर फिर से जो यहाँ पर ड्राइंग आ रहा है नंबर को मिलाने का, उस पार्ट को फिर से हम रिमूव कर देंगे, यानी कि हटा देंगे। फिर से हम यहाँ पर एक कट लगाएंगे बीच में, स्लिप्ट स्लिप्ट लगाने के बाद आगे की ओर हम बढ़ाएंगे और यहाँ से जो मैच किया जा रहा है नंबर को मिलाया जा रहा है उसको हम पार्ट को यहाँ से कट आउट कर देंगे। यहाँ पर आएंगे और ट्रिम टू लेफ्ट जो लिखा हुआ है वो कट कर देंगे, यानी कि जो बीच का जो मिलाने वाला जो भी पार्ट था वो रिमूव कर देंगे। और फिर से इस प्रोजेक्ट को, इस वीडियो को खींच करके लाएंगे और यहाँ पर इसे एडजस्ट कर देंगे। ये आप देख सकते हैं, ये हो गया मेरा। फिर से हम आगे जाएंगे और ये डक के बाद फिर से जो ड्राइंग हो रही है वहाँ से हम इसे, ये रहा यहाँ, फिर से हम इसे कट आउट यहाँ से कर देंगे। इस तरीके से जब हम स्क्रीन को अपना वहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे तो कुछ टाइमिंग का ख्याल रखेंगे, गैपिंग का, कि कितने समय बाद हम पहले को ड्रॉ किए, कितने समय बाद हम दूसरे को यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाए। तो हम इसे सिंपल यहाँ से कट आउट कर देंगे कुछ इस तरीके से, और फिर से हम इस एलिफेंट को यहाँ खींच करके लाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो एक्सप्लेन किया था तो एलिफेंट काऊ का जो फोटो था ज़्यादा ज़्यादा टाइमिंग तो रह गया रह, रह गया था। तो हम देख लेंगे कि कितना टाइमिंग हमें चाहिए परफेक्ट, उतना ही हम रखेंगे, क्योंकि सभी का टाइमिंग हमें एडजस्ट करके रखना होगा। अन्यथा आप काइन मास्टर में स्पीड वाली जो ऑप्शन है उसे कंट्रोल करके आप इसे मैनेज कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हम सभी को कट आउट करके इसके अंदर जो भी यहाँ पर ड्रॉ किया गया है डॉटेड को, उससे हम मैनेज कर लेंगे। तो ये रहा मेरा एलिफेंट। एलिफेंट के बाद फिर से यहाँ पर ड्रॉ होगा तो फिर से हम इस पार्ट को यहाँ से कट आउट कर देंगे। यहाँ से हमने इसे कट कर दिया। कट करने के बाद फिर से हम यहाँ से इसे खींच करके लाएंगे यहाँ पर।
ठीक इसी तरीके से आगे मेरा ये एलिफेंट है, तो एलिफेंट को भी हम अच्छे तरीके से यहाँ पर मैनेज कर लेंगे। इसे ट्रिम करेंगे और जो ड्रॉ पार्ट हो रहा है उसे हम यहाँ से रिमूव कर देंगे। ये रहा मंकी, तो कुछ इस तरीके से इसे लाएंगे और फिर से इसे यहाँ पर मैनेज कर देंगे। तो सिंपल दोस्तों इस तरीके से हम यहाँ से कट कर लेंगे। कट करने के बाद इस पार्ट को यहाँ से रिमूव कर लेंगे। आप जितना सारा इसमें एनिमेशन कराए होइएगा, आप इसमें जितना सारा एनिमल को रिकॉर्ड किए होइएगा, उन सभी को कुछ इस तरीके से जो ड्राइंग वाला पार्ट है उसे आप कट कर कर हटा दीजिएगा। उसके बाद आप ध्यान रखिएगा कि इस जितना जिसका ड्यूरेशन है उतना ही रखिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये लगभग चार सेकेंड इसका है, तो हम यहाँ से लगभग इसे तीन सेकेंड के कर लेंगे। तीन सेकेंड के करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा खींच करके यहाँ पर लाएंगे। यहाँ पर लाने के बाद ये जो डक है इसकी भी ड्यूरेशन हम तीन सेकेंड यानी कि तीन से हमारा छः तक होना चाहिए, तो ये लगभग पाँच के करीब है। यहाँ पर हमें एक स्पीड का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ से हम स्पीड को थोड़ा सा कम करेंगे और इसे भी लगभग तीन सेकेंड यानी कि तीन तीन छः सेकेंड के करीब हो जाएगा। फिर से हम इस एलिफेंट वाले को खींच करके लाएंगे और इसके भी टाइमिंग को हम लगभग तीन सेकेंड के करीब कर लेंगे। ये लगभग परफेक्ट मैच हो रहा है यहाँ से। तो सिंपल हम इसी तरीके से इन सभी को एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। उसके बाद फिर से हम इस मंकी वाले को लाएंगे। मंकी वाले को लाने के बाद कुछ इस तरीके से हम इसे एडजस्ट कर लेंगे। इस तरीके से आपका जितना सारा रिकॉर्डिंग हुआ होगा उन सभी के बीच का जो अनवांटेड पार्ट है, जो कि नंबर को मिलाया जा रहा है, उस पार्ट को आप क्रॉप कर करके कट कर करके हटा देंगे, जैसा कि हमने यहाँ पर अभी हटाया। हटाने के बाद सिंपल आप अपने वीडियो को इस शेयर पर क्लिक करके सबसे पहले आपका एक अलग, आप इस वीडियो का एक अलग फॉर्मेट सेव कर लेंगे, जैसा कि हमने यहाँ पर सेव करके इसे सेव कर लिया। वीडियो मेरा सेव हो चुका है। सेव होने के बाद फिर से हम आएंगे बैक। बैक आने के बाद फिर से हम इसी काइन मास्टर में आएंगे, फिर से हम सोलह इंटू नाइन को लेंगे और उस रिकॉर्डेड यानी कि एडिटेड वीडियो को हम यहाँ से ले लेंगे, जो कि हमने अभी एडिट किया है। एडिट होने के बाद सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन हमको देखने को मिलेगा क्लिप ग्राफिक्स का, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ ये बेसिक टाइटल वाला इफेक्ट देखने को मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसी में आपको यहाँ पर एक मॉडर्न का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम फर्स्ट लाइन जो लिखा है इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे जंगली, जंगली। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका जो टाइटल वगैरह है वो हम चेंज कर लेंगे, सॉरी फॉन्ट वगैरह है जो हम चेंज कर लेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे जानवर। उसके बाद फिर से हम ओके पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप जिस भी टाइप में जो भी कलर वगैरह सॉरी रखना चाहते हैं उस कलर को आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं।
तो सिंपल इस तरीके से हम इसे चूज कर लेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से हमारे स्क्रीन पर दिखेगा। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो पीला पट्टी आपको दिख रहा है कुछ ज़्यादा लंबा हो रहा है, तो आप इसे लगभग दो या तीन सेकंड के करीब ही रखेंगे कुछ इस तरीके से, क्योंकि ये हमारे इंट्रो में ही शो होना चाहिए, पूरा वीडियो में नहीं इसे दिखाना है हमें। देख सकते हैं यहाँ पर अभी थोड़ा फास्ट हो गया तो हम इसे थोड़ा और लगभग तीन या चार सेकंड के करीब कर लेंगे कुछ इस तरीके। इतना होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो जानवर है, यहाँ पर काऊ, ये काऊ मेरा लगभग लगभग यहाँ तक हो गया। थोड़ा सा हम इसका स्पीड को घटा लेंगे लगभग पॉइंट फाइव के करीब। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर काऊ मेरा हो गया। तो हम यहाँ पर आएंगे, ये इस टाइमलाइन पर, ये काऊ जहाँ से काऊ जहाँ से हट रहा है इस टाइमलाइन पर यहाँ पर एक कट लगा देंगे। सबसे पहले हम सभी को अलग अलग एक कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद आप देख सकते हैं इसमें भी यह एनिमेशन आ रहा है जंगली जानवर वाला, तो इसमें से हम हटा देंगे। इसके लिए हम फिर से इस क्लिप ग्राफिक पर आएंगे और यहाँ पर नॉन को सेलेक्ट कर लेंगे। इसमें हमको नहीं चाहिए, केवल हमने पहले वाला में चाहिए। तो आप देख सकते हैं पहले वाला में जंगली जानवर लिखा हुआ रहा है, दूसरे वाला में नहीं। तो इस तरीके से हम यहाँ पर कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद फिर से हम यहाँ पर कट लगाएंगे जहाँ से एलिफेंट आ रहा है, यहाँ से लगभग आ रहा है, तो यहाँ पर फिर से हम कट लगा देंगे। फिर से यहाँ पर कट लगाने के बाद यहाँ जहाँ पर फीस आ रहा है यहाँ से, तो हम यहाँ पर फिर से यहाँ से कट लगा दें। यानी कि जितने सारा आपका जानवर होगा वहाँ पर आप कट लगा लेंगे कुछ इस तरीके से, जैसा कि आपने देखा। कट लगाने के बाद सिंपल आपको यहाँ पर एक इफेक्ट डालना होगा जिसे हम लोग ट्रांजिशन इफेक्ट कर कहते हैं। तो यहाँ पर आप अपने इच्छा के अनुसार से जो भी आपको ट्रांजिशन अच्छा लगे उसे आप यहाँ से डाल लेंगे। सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ट्रांजिशन आपको देखने को मिल जाएगा, तो आप इसे ऐड कर लेंगे। अगर आपके काइनमास्टर में नहीं है तो इसके लिए सिंपल आप इस होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप आ जाएंगे। जैसा कि हमारे मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट अभी ऑफ है, तो सिंपल आप आएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ट्रांजिशन दिखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं गैलेक्सी वाला था तो इसे हमने यहाँ पर लगाया, तो आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ से आप जिस भी टाइप का ट्रांजिशन डाउनलोड करना चाहते हो आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपल आप इस तरीके से सभी में यहाँ पर अलग अलग ट्रांजिशन को ऐड कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पर हमने इस वाले ट्रांजिशन को ऐड किया कर लेते हैं। ठीक इसी तरीके से आप जो भी टाइप के ट्रांजिशन लगाना चाहते हैं वो आप ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद अब आपको इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक को ऐड करना है। इसके लिए आप इस ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से कॉपीराइट फ्री बैकग्राउंड ले लेंगे। उसके पहले आपको बता दें कि हमने एक वीडियो बताया है जिसमें बताया है कि आपके चैनल के लिए कॉपीराइट फ्री बैकग्राउंड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको इस तरीके के बहुत सारा फ्री बैकग्राउंड डाउनलोड करने के बारे में बताया गया है, जिसे आप इस्तेमाल करेंगे तो किसी प्रकार का कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो चलिए हम एक बैकग्राउंड को ले लेते हैं। तो सिंपल हमने इस बैकग्राउंड को सेलेक्ट किया, उसके बाद इस बैकग्राउंड पर क्लिक किया और यहाँ पर इसका थोड़ा वॉल्यूम हम डाउन कर देते हैं, क्योंकि ये जो बैकग्राउंड है हमें थोड़ा कम आवाज़ में ही चाहिए, तो हम यहाँ से इसको डाउन कर दें। डाउन करने के बाद कुछ इस तरीके से अब आपको यहाँ पर अपने वॉइस को ओवर करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कौन सा एनिमल है, तो आपको बोलना होगा। तो सिंपल यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आप इस रिकॉर्ड वाले बटन पर क्लिक करेंगे। रिकॉर्ड वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आपका प्रोजेक्ट कुछ इस तरीके से प्ले हो जाएगा। तो सिंपल आप अपने प्रोजेक्ट को देखते जाएंगे, जो कुछ भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जिस भी जानवर का नाम, उस जानवर का नाम आप बोलते जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग को थोड़ा बंद करते हैं और अपने वॉइस को ओवर कर लेते हैं। उसके बाद आगे की एडिटिंग आपको दिखाते हैं। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर हम अपना वॉइस ऐड कर चुके हैं। चलिए थोड़ा इस वॉइस को आपको सुनाते हैं, उसके बाद आगे की प्रोसेस दिखाते हैं।
जंगली जानवर। डक, डक मीन बतख। एलिफेंट, एलिफेंट मीन हाथी। फिश, फिश मीन मछली। मंकी, मंकी मीन बंदर।
तो सिंपल इस तरीके से अपने वॉइस को ओवर कर लेना है। उसके बाद इस वॉइस का एडिटिंग के लिए सिंपल आपको इस वॉइस को सिलेक्ट करना है। उसके बाद मिक्सचर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से ऑटो वॉल्यूम को ऑन कर देना है। उसके बाद थोड़ा सा इसकी स्पीड को लगभग 120-25 के करीब बढ़ा देना है। स्पीड को बढ़ाने के बाद सिंपल आपको फिर से इसी पर क्लिक करना है। उसके बाद इस रिवर्ब वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और सबसे नीचे स्टूडियो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद फिर से इसी वॉइस पर टाइप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक इक्वलाइजर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और नीचे जा करके वॉइस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपकी वॉइस थोड़ा क्लीन सुनाई देगी।
जंगली जानवर। डक, डक मीन बतख।
उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ट्रांजिशन लगाया गया है, यहाँ पर एक इफेक्ट चाहिए हमको। तो सिंपल इसके लिए हम क्या करेंगे, इस म्यूजिक वाले ऑप्शन पर आएंगे, ऊपर हम इस एफएक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके पहले आपको इसे डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के लिए इस होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इस सर्च बार पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप सर्च करेंगे एस डब्ल्यू ओ आर। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको यहाँ पर एक स्वर डाउन करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये वाला। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आज आप आएंगे बैक इस एफएक्स वाले ऑप्शन में, तो आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला, इस पर आप क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करके इसे ऐड कर देंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद जहाँ जहाँ ये ट्रांजिशन लगा हुआ है वहाँ पर इस साउंड इफेक्ट को ऐड कर देंगे। इस एफएक्स पर क्लिक करेंगे, उसके बाद फिर से इसी को आप सेलेक्ट करेंगे, ये रहा स्वर डाउन करके, तो सिंपल आप इस पर क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पर लगभग लगभग एडजस्ट कर लिए सभी यहाँ पर जो हमारा ट्रांजिशन इफेक्ट लगा हुआ है उसमें। तो इतना करने के बाद फिर से हम एक बार आपको प्ले करके सुनाते हैं।
जंगली जानवर। डक, डक मीन बतख। एलिफेंट, एलिफेंट मीन हाथी। फिश, फिश मीन मछली। मंकी।
दोस्तों हम यहाँ पर एक बात गलत कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो जंगली जानवर लिखा हुआ है वहाँ पर काऊ का फोटो आ गया है। तो यहाँ पर काऊ आगे होना चाहिए। आप यहाँ पर कोई सा भी एक बैकग्राउंड फोटो ले लेंगे तो यहाँ पर इसे रिप्लेस पर क्लिक करेंगे और आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से कोई सा भी यहाँ पर बैकग्राउंड ले सकते हैं जहाँ पर कुछ इस तरीके से लिखा हुआ आएगा, या आप अपने वीडियो के लिए जो भी थंबनेल बनाएंगे उस थंबनेल को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसा कि हम यहाँ पर आपको कोई सा भी एक प्यारा सा थंबनेल लेकर के ही आपको दिखा दे रहे हैं। तो सिंपल हमने ये वाला थंबनेल को सिलेक्ट किया। अब आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा।
जंगली जानवर।
डक।
अब यहाँ पर जो डॉग बोला जा रहा है, यहाँ पर हमें इस डॉग का नाम लिखना है। तो इसके लिए सिंपल हम इस टाइमलाइन पर आएंगे, इस लेयर पर क्लिक करेंगे और इस टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इंग्लिश में लिखेंगे डॉग, डी you see के। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद हम इसकी टाइमिंग को थोड़ा फुल स्क्रीन तक बढ़ा लेंगे। बढ़ाने के बाद सिंपल हम इसका फॉन्ट चेंज कर लेंगे। सिंपल नीचे आएंगे और अपना मनपसंद जो भी फॉन्ट हमें अच्छा लगे उस फॉन्ट को हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ से कोई सा भी एक प्यारा सा फॉन्ट ले लेते हैं। तो हमने यहाँ से लगभग इस वाले फॉन्ट को सिलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ से हम इसका कलर चेंज कर लेंगे। कलर हम यहाँ से कर लेंगे और कुछ इस तरीके से इसे स्क्रीन पर यहाँ पर एडजस्ट कर देंगे, जैसा कि हमने इसे एडजस्ट कर दिया। यहाँ से इसमें हम शैडो आउटलाइन भी देना चाहते हैं तो हम, वो भी हम दे सकते हैं यहाँ से, जैसा कि हम वाइट दे दे रहे हैं आउटलाइन, और शैडो वगैरह भी देना चाहते हैं तो यहाँ से हम इसे शैडो को इनेबल कर सकते हैं ताकि दिखने में और इंटरेक्टिव लगे। उसके बाद इसी को हम कर लेंगे डुप्लीकेट और एक जो लिखा हुआ है इसे खींच करके यहाँ पर लाएंगे और इसका हिंदी नाम यहाँ से लिख देंगे। इस एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर डक लिखा हुआ है वहाँ पर लिख देंगे बतख। उसके बाद ओके क्लिक करेंगे। उसके बाद इसका फॉन्ट हम यहाँ से कोई चेंज कर लेंगे। तो इसके लिए हम अब फिर से फॉन्ट वाले में आएंगे और यहाँ से अपना मनपसंद फॉन्ट कोई ले लेंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ से हम इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो वो भी हम चेंज कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से कर लेंगे। इतना करने के बाद हम इसमें एक एनिमेशन देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फेड का एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा, तो इसको सेलेक्ट करेंगे और दोनों में हम फेड एनिमेशन को दे देंगे। उसके बाद इसकी आउट एनिमेशन को सिलेक्ट करेंगे और इसमें भी हम फेड डाल देंगे यहाँ से आउट एनिमेशन, यानी कि इन एनिमेशन भी फेड और आउट एनिमेशन भी फेड। ओवरऑल एनिमेशन में आपको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद सिंपल आपको आना है यहाँ पर, सॉरी आपको आना है इस एलिफेंट वाले टाइमलाइन पर यहाँ पर, और यहाँ से इसे कट लगा देना है। यहाँ से इसे कट लगा देना है बीच से, सॉरी यार बीच से यहाँ से कट लगा देना है और थोड़ा सा यहाँ पर खींच करके लाना है एलिफेंट के पास यहाँ पर। और जहाँ पर ये डक लिखा हुआ है यहाँ पर आपको इस एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके लिख देना है एलिफेंट, एन टी एलिफेंट आपको लिख देना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से आपको स्क्रीन पर एडजस्ट कर लेना है और जो इंग्लिश में बतख लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर हिंदी में हाथी लिख लेना है। ठीक इसी तरीके से फिर से हम आएंगे इस टाइमलाइन पर और यहाँ से हम इसे कर देंगे कट, सॉरी यार यहाँ से हम इसे कर देंगे कट बीच से। उसके बाद थोड़ा सा हम इसे आगे खींचेंगे, जो कि ट्रांजिशन है उसमें हमें यह नहीं दिखना चाहिए। दोनों को थोड़ा सा हम आगे कर लेंगे कुछ इस तरीके से। और ये जो हाथी लिखा हुआ है उसको हम क्लिक करके इसे कर देंगे मच। उसके बाद यहाँ पर जो इंग्लिश वाला है इसमें हम लिख देंगे fish, F I S H. उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो मंकी वाला पार्ट है वहाँ पर आएंगे इस ट्रांजिशन के पास और यहाँ से हम इसे कट लगा देंगे बीच से कुछ इस तरीके से, और थोड़ा सा हम आगे इसे खींचेंगे कुछ इस तरीके से और ये फिश पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका जो इंग्लिश वाला नाम है उसमें हम लिख देंगे मंकी।
उसके बाद सिंपल ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद इस मछली वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो मछली लिखा हुआ है यहाँ पर हम लिख देंगे बंदर। उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद एक बार प्ले करके देखेंगे।
जंगली जानवर। डक, डक मीन बतख। एलिफेंट, एलिफेंट मीन हाथी। फिश,
यहाँ पर थोड़ा फिश नीचा चल गया तो हम इसे एडजस्ट कर लेंगे अच्छे से।
फिश मीन मछली। मंकी, मंकी मीन बंदर।
तो सिंपल दोस्तों फाइनली यहाँ पर हमारा एडिटिंग कंप्लीट हो चुका है। कुछ इसी तरीके से अपने एडिटिंग को अच्छे से कर लेंगे। यहाँ पर हमने इसे रिप्लेस कर दिया क्योंकि यहाँ पर हमें बैकग्राउंड के रूप में इंट्रो था, तो यहाँ पर जंगली जानवर का नाम बोलना था, तो हम वहाँ पर काऊ वाला ही फोटो लगा दिए थे। तो यहाँ पर आप इसे थोड़ा देख लेंगे। पहले आप इंट्रो में कोई सा भी एक थंबनेल जो आप बनाए होंगे उसे ले लेंगे या कोई जानवर का जो झुंड होगा उसका फोटो आप लगा देंगे। उसके बाद सिंपल इस तरीके से एडिट करके देख लेंगे। फाइनली आप इस शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इस वीडियो को अपने मनपसंद साइज में सेव करके यूट्यूब पर अपलोड करेंगे और आगे की तो प्रोसेस आपको पता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही।